हेलो दोस्तों, नमस्कार, वेलकम, सभी का स्वागत है हमारे vacancy era education में। तो दोस्तों देख रहे हैं आज एक और अच्छी वेकेंसी आ चुकी है और ये नया नोटिफिकेशन है और भारत के सभी विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं और सरकारी जॉब करना चाहते हैं तो दोस्तों Railway विभाग में निकली हुई है कुछ पदों पर वेकेंसी। भारत के सभी विद्यार्थी दसवीं और आईटीआई के साथ पास है, एनसीवीटी एससीवीटी का सर्टिफिकेट है तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, आपके पास ये दोनों चीज़ें हैं तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का प्रोसेसर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। टेक्नीशियन और इलेक्ट्रिकल पदों के भर्ती आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, आप सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपको इसके ऑफिशियली वेबसाइट पे जाना होगा या फिर इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन को देखना होगा। मैं करीबन ये पूरे तीस पेज का पूरा नोटिफिकेशन है, तो यानी कि मैं पूरी जानकारी आपको इसके नोटिफिकेशन के जरिए देने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, प्लीज़ अंत तक देखिएगा, अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो, और जो विद्यार्थी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कोंकण रेलवे कॉरपोरेट लिमिटेड के अनुसार requirement for the post technical second और टेक्निकल इलेक्ट्रिकल पोस्टों पे। ये देखिएगा, ये Railway विभाग का जो मैप है वो यहाँ पे जारी हो चुका है। कोंकण रेलवे का वर्किंग के एरिया कहाँ से कहाँ तक होता है, कर्नाटक कोंकण से और यहाँ तक महाराष्ट्र के कोंकण तक यहाँ पे आ, आ, यानी कि ये वर्किंग कार्य होता है इसके अंदर, यानी कि Railway लाइन है। यानी कि ऐसे कह सकते हैं समुद्री तट पे जो रेल आ, वर्किंग करती है या काम या Railway चलती है तो उसका डिपार्टमेंट कोंकण रेलवे में अलग से होता है। Konkan railway corporate limited employment notification के अनुसार requirement for the post technical third और इलेक्ट्रिकल पोस्ट पे opening date the online registration और फिलअप एप्लीकेशन अट्ठाईस दस दो हज़ार बीस से closing date timing online registration सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस तक। यानी कि दोस्तों आप अट्ठाईस आज यानी कि अट्ठाईस आज तीस हो चुकी है, आज से ही और अभी से भी आवेदन कर सकते हैं और आपके पास करीबन एक महीने का यानी कि सत्ताईस नवंबर तक आप इसमें जमा करवा पाएंगे। Online application for the post technical electrical department Konkan railway corporate limited invite for invalid last candidate we general OBC ST category candidate who. तो यहाँ पे देखिएगा जो कैटेगरीज है उनकी पोस्टों के विवरण दिया हुआ है। यहाँ पे मैकेनिकल महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, यहाँ पे अलग अलग डिपार्टमेंट है और कहाँ पे जॉब लोकेशन होगी ये भी यहाँ पे दी हुई है। There are you apprenticing. और आगे हम बात करें सर्विस एम्प्लॉयमेंट के लिए, तो यहाँ पे सर्विस जो इसमें काम कर रहे हैं उन एम्प्लॉयमेंट के लिए तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
नोटिफिकेशन कैंडिडेट के अनुसार। ये देखिएगा एसटी की करीबन पाँच पोस्ट हैं, जबकि जनरल की बत्तीस पोस्ट इसमें दी हुई है। इसी दौरान हम बात करें E W D O B C की सारी पोस्टें इसमें इंक्लूड कराई हुई है। अट्ठा आयु सीमा की तो हमने बात ही कर ली, ग्रेड पे की बात करें तो यहाँ पे वो भी देख सकते हैं। एनसीएल का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। क्वालिफिकेशन में आईटीआई देखिएगा, आईटीआई जो कौन सी ट्रेड होगी, ट्यूनर टेक्निकल इंस्टीट्यूटमेंट की हम बात कर रहे हैं। नेशनल अप्रेंटिस किया का सर्टिफिकेट है वो भी आप लगा सकते हैं। NCVT national cost of volume की यहाँ पे ट्रेनिंग, यहाँ पे एनसीवीटी का या एससीवीटी का सर्टिफिकेट है तो वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के लिए यहाँ पे अलग अलग बेनिफिट दिया हुआ है अलग अलग क्वालिफिकेशन के अनुसार। यहाँ पे आयु सीमा की बात करें 18 से 33 वर्ष तो होगी, साथ में रिजर्वेशन की सुविधा S C S T category को पाँच वर्ष दी जाएगी, जबकि हम बात करें ओबीसी नॉन क्लेम तो यहाँ पे तीन वर्ष की छूट दी जाएगी, यानी कि यहाँ पे रिजर्वेशन की सुविधा भी आपको मिलने वाली है। आगे हम बात करें आवेदन करने की डेट फिक्स हो चुकी है, आवेदन आज और अभी से ही इसमें कर सकते हैं। कैंडिडेट हाउ जो इसमें कैंडिडेट अप्लाई करेंगे वो इसमें 27 नवंबर से पहले ही अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन के बारे में बात करें, डिपार्टमेंट रिक्वायरमेंट और रिक्वायरमेंट पॉलिसी की जानकारी ले सकते हैं, और साथ ही यहाँ पे अपेयरिंग जो स्टूडेंट अपेयरिंग में है वो इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। आगे देखिएगा एक्स सर्विसमैन के लिए भी यहाँ पे पोस्ट हैं। सभी विद्यार्थियों की अच्छी खबर है, जो आवेदन करना चाहता है या फिर इसकी तैयारी कर रहा है तो आप इसमें ज़रूर। अब सिलेबस की हम बात करें या फिर इसकी और कोई जानकारी आपको प्राप्त करनी है तो आप हमें कमेंट में लिखिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। सवाल ये होता है कि ऑनलाइन कैसे करेंगे, ये देखिएगा हाउ टू अप्लाई पे देखिए कैंडिडेट आर यू एडवर, जो कैंडिडेट इस पे ऑफिशियली वेबसाइट पे KRCL पे, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे इसका लिंक आपको दिया जाएगा। एंड जो उस पर जो आवेदन करेंगे वेबसाइट पे candidate should be in processing fill up of, जो आप इसकी प्रोसेसिंग के अनुसार कंटिन्यू अप्लाई करते रहेंगे तो आप इसमें online inquiry submit the notification post any problem जो भी आपके एनी सम, समस्या है वो यहाँ पे देख सकते हैं। आगे देखिएगा यहाँ पे रीड ऑल इन्फॉर्मेशन, आपको सारी इन्फॉर्मेशन रीड करनी होगी तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। Online application how are you declare जो डिक्लेयर हो चुकी है उसमें आप लोगों को आवेदन करना होगा। तो दोस्तों ये इसका और भी आगे बात करें तो करीबन ये पूरे तीस पेज का फॉर्म है। इसमें फॉर्म की बात हम करें तो फॉर्म में सबसे पहले दिखा दूँ, ऑफलाइन में भी अगर आप भरना चाहते हैं तो आप इसमें ऑफलाइन में भी फॉर्म भर सकते हैं। ये इसका ऑफलाइन का फॉर्म दिया हुआ है। आपका सबसे पहले जो फॉर्म फिलअप करते हैं ब्लू पेन से या फिर आप जो जिस भी पेन से आप फिलअप करेंगे वो आपके सामने रखा जाएगा और इसके ऑफिशियली एड्रेस पे भेज देना होगा। फ़ोटो, सिग्नेचर और आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो इसके साथ लगा के भेजना होगा।
तो आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर फिर भी आपको किसी प्रकार का डाउट हो तो आप हमें कमेंट में लिखिएगा। और कैसा लगा वीडियो एक बार लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा तो कुछ बदलाव करने हैं वो भी हमें बताइएगा। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।